So hey guys welcome once again and today we gonna explain the movie called Ready Player One जो कि एक action adventure और साइंस फिक्शन movie है और इस movie को IMDb ने 7.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग भी दी है। So guys without wasting your time bring your snacks together and let's begin the explanation. Movie की शुरुआत में हमें 1945 का सीन दिखाया जाता है, जहां साइंस ने बहुत तरक्की कर ली थी और वहां आसमान में बहुत सारे गैजेट्स उड़ रहे थे और पूरे शहर में बड़े बड़े डिजिटल बोर्ड लगे हुए थे, जिन पर ऑनलाइन गेमिंग का लाइव टेलीकास्ट चल रहा था। और उस शहर के सभी लोग, चाहे वो बच्चे, बूढ़े या जवान, सभी ऑनलाइन गेम खेल रहे होते हैं। एक्चुअली इस समय एक बहुत बड़े साइंटिस्ट जिसका नाम हेलिडे होता है, उसने एक ऐसा वर्चुअल गेम बनाया था जिसका नाम OASIS था, जिसमें एक इंसान वो सारी चीजें कर सकता था जो वो अपने रियल लाइफ में नहीं कर सकता। इस गेम में जाने के बाद लोग इसे ही असली दुनिया मानने लगते हैं और वो सारी चीजें करते हैं जो वो रियल लाइफ में करने का सोच भी नहीं सकते। और इस समय में ये गेम बहुत ही ट्रेंडिंग में था और लोग हेलिडे को भगवान की तरह मान रहे थे, क्योंकि उन्होंने लोगों को सपनों की ऐसी दुनिया बनाकर दी थी जो हर इंसान चाहता था। अब तक सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन एक दिन अचानक हेलिडे की डेथ हो जाती है। पर हेलिडे ने मरने से पहले एक मैसेज रिकॉर्ड किया था, जिसमें वो बताते हैं कि उसने OASIS गेम में मिस्टर इग को छुपा के रखा है और जो भी प्लेयर उस इग को ढूंढ लेगा वो पूरी OASIS कंपनी का मालिक बन जाएगा। लेकिन उस इग को ढूंढने से पहले प्लेयर को तीन कीज पार करने होंगे और हर लेवल में उसे एक चाबी मिलेगी, क्योंकि मिस्टर इग जिस जगह पर रखा हुआ है उस जगह के दरवाजे उन्हीं तीन चाबियों से ही खुलेगी। ये न्यूज सुनकर पूरे शहर में हड़कंप सा मच जाता है और सभी प्लेयर उस एग को ढूंढने में लग जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें एक ए आई ओ आई कंपनी को दिखाया जाता है। वो भी अपने बेस्ट प्लेयर को मिस्टर एग को ढूंढने के लिए भेज देता है। Actually I O I company Oasis के बाद दूसरी सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी है, इसीलिए वो मिस्टर एग को ढूंढकर दुनिया को नंबर वन कंपनी बनाना चाहते थे। अब कई साल बीत जाते हैं और स्कोर बोर्ड पर सभी का स्कोर जीरो होता है, क्योंकि पहले चाबी तक पहुंचने के लिए एक रेस जीतना होगा, लेकिन आज तक कोई भी उस रेस की फिनिशिंग लाइन तक नहीं पहुंच पाया था। नेक्स्ट सीन में हम Wade Watts को देखते हैं, जो कि इस movie का मेन कैरेक्टर है, जिसे OASIS गेम खेलना बहुत पसंद था और वो बहुत ही अच्छा प्लेयर भी होता है। अब गेम स्टार्ट होने वाली थी, इसीलिए वेड भी अपने गैजेट्स पहनकर गेम में इंटर करता है और गेम में उसका नाम परजिबेल था। अब रेस स्टार्ट होती है, सभी प्लेयर्स तेजी से आगे बढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। सभी प्लेयर्स फुल स्पीड से फिनिशिंग लाइन तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन रेस के दौरान सभी को ऑब्स्टिकल का सामना करना पड़ता है, जिससे बहुत सारे प्लेयर एलिमिनेट होते जा रहे थे और कॉइन में बदलते जा रहे थे। अब हम परजिबेल को देखते हैं, जो बहुत ही तेजी से कॉइन जमा करते हुए फिनिशिंग लाइन तक पहुंचने ही वाला था, लेकिन तभी एक बहुत बड़ा सा कॉन्ग उसके सामने आ जाता है और उसे ना चाहते हुए भी उसे अपनी गाड़ी रोकनी पड़ती है। परजिबेल अपनी गाड़ी में बैठा ही होता है। वो देखता है कि आर्टेमिस तेजी से फिनिशिंग लाइन की तरफ आ रही होती है। एक्चुअली आर्टेमिस परजिबेल की गेम फ्रेंड होती है और परजिबेल भी उसे लाइक करता था। वैसे दोस्तों, अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आती है तो आप मेरे वीडियो को भी लाइक करना ना भूलें। अब इससे पहले कॉन्ग उसे खत्म करता कि परजिबेल आर्टेमिस का हाथ पकड़कर उसे उसके गाड़ी से खींच लेता है और उसकी गाड़ी को कॉन्ग बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है। उसकी गाड़ी बुरी तरह से डैमेज हो चुकी थी, इसीलिए उसे रिपेयर करने के लिए वो दोनों पर्सिबेल के दोस्त के पास जाते हैं, जिसका नाम एच होता है। एच कुछ ही टाइम में उसकी गाड़ी को पूरी तरह से ठीक कर देते हैं। यहाँ पर आर्टेमिस पर्जिबेल से पूछती है, तुम रुके क्यों? तुम आगे क्यों नहीं गए? जिस पर पर्जिबेल बोलता है, वो कॉन्ग बहुत ज़्यादा ताकतवर है, उससे हम जीत नहीं सकते। हो सकता है यही गेम का रूल है कि उसे कोई पार नहीं कर सकता। जिस पर आर्टेमिस उसे पूछती है कि तुम इस बात को भूल गए कि हेलीडे को रूल बनाने से नफरत थी। ये बोलकर आर्टेमिस ऑफलाइन हो जाती है और कुछ देर बाद पर्जिबेल भी ऑफलाइन होकर गेम से बाहर आ जाता है। नेक्स्ट सीन में हम पर्जिबेल को अपने कमरे में देखते हैं और उसे बार बार आर्टेमिस की वो बात याद आ रही थी जिसमें वो कहती है कि हेलीडे को रूल बनाने से नफरत थी। उसकी बात सोच सोच कर उसका दिमाग का दही हो रहा था, जिसके बाद पर्जिबेल फिर से गेम में वापस आता है और गेम में बने एक लाइब्रेरी में जाता है, जहां पर हेलीडे के जीवन के कुछ खास पलों को दिखाया जाता है। वहां पर पर्जिबेल हेलीडे का एक वीडियो देखता है जिसमें वो कह रहा था कि हमें रूल बनाने से बहुत नफरत सी हो गई है। वो कह रहा था कि हम रेस में आगे ही क्यों जाते हैं, क्यों ना सारे रूल्स को तोड़कर हम पीछे की तरफ़ भाग जाए। ये बात सुनते ही पर्जिबेल की दिमाग की बत्ती जल जाती है और उसे समझ आ जाता है कि रेस में उसे आगे की तरफ़ नहीं बल्कि पीछे की तरफ़ जाना होगा। नेक्स्ट डे जब रेस स्टार्ट होती है तो हर बार की तरह सभी प्लेयर्स आगे भागने लगते हैं, लेकिन पर्जिबेल अपनी गाड़ी को आगे की तरफ़ ना ले जाकर पीछे की तरफ़ ले जाने लगता है और इससे पहले वो पीछे वाले दीवार से टकरा जाता, उससे पहले वहाँ पर एक अंडरग्राउंड रास्ता खुल जाता है और पर्जिबेल उस रास्ते से होते हुए कॉन्ग के नीचे से फिनिशिंग लाइन को पार कर लेता है। तभी वहाँ पर हेलीडे का गेम कैरेक्टर आता है और पर्जिबेल को पहली चाबी दे देता है क्योंकि उसने फ़र्स्ट लेवल कंप्लीट कर लिया था। हेलीडे का कैरेक्टर उसे अगले चाबी का एक क्लू भी बता देता है जिस पर लिखा होता है कि एक क्रिएटर जिसे अपने क्रिएशन से नफरत थी। जिसके बाद पर्जिबेल पहली चाबी तक पहुंचने का रास्ता आर्टेमिस और अपने बाकी के फ्रेंड को भी बता देता है। नेक्स्ट सीन में हम ए कंपनी के हेड को देखते हैं जो कि बहुत बड़ा वाला कमीना था और उसे पता चल जाता है कि कोई पर्जिबेल नाम का लड़का पहली चाबी को ढूँढने में कामयाब हो गया है, तो वो भी गेम में इंटर हो जाता है और वो गेम के एक बहुत ही खतरनाक कैरेक्टर को पर्जिबेल के रियल आइडेंटिटी को पता करने को कहता है, जिससे कि वो रियल लाइफ में उसे मार सके। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि पर्जिबेल एक बार फिर से गेम में वापस आ जाता है और आर्टेमिस के साथ दूसरी चाबी को ढूँढने का क्लू खोजने की कोशिश कर रहा था। वो दोनों हेलीडे के बारे में जानने की कोशिश कर रहे थे, तब उन्हें पता चलता है कि हेलीडे एक बार एक कीरा नाम की एक लड़की के साथ डेट पर गया था। कीरा उसके साथ डांस करना चाहती थी, लेकिन हेलीडे उसे लेकर movie देखने चला गया था।
जिस पर आर्टेमिस पर्जिबेल से कहती है, पूरी लाइब्रेरी में कीरा का नाम सिर्फ़ एक ही बार यूज़ हुआ है, इसका मतलब ये ज़रूर कोई क्लू हो सकती है। अब ये दोनों एक डांस क्लब में पहुँचते हैं, जहाँ पर्जिबेल और आर्टेमिस एक दूसरे के साथ डांस करने लगते हैं। और ये सिचुएशन इतना रोमांटिक था कि पर्जिबेल अपने आप को रोक नहीं पाता और आर्टेमिस को प्रपोज कर देता है और साथ में वो अपनी रियल आइडेंटिटी भी बता देता है कि उसका नाम वेन है। पर्जिबेल के रियल आइडेंटिटी बताते ही वहाँ पर मौजूद AIOI कंपनी के लोग अपने सीईओ को बता देते हैं और तभी वहाँ पर आईओआई कंपनी के लोग आ जाते हैं और पर्जिबेल पर अटैक करने लगते हैं। वो दोनों किसी तरह अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे क्योंकि वो लोग बहुत ही ज़्यादा थे, इसीलिए वो उनसे बच नहीं सकते थे। तभी पर्जिबेल अपने पास से एक क्यूब निकालता है जिसकी मदद से वो गेम में 60 सेकंड पीछे जा सकता था। फिर वो दोनों उसकी मदद से बाहर निकल जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि आईओआई कंपनी के सीईओ पर्जिबेल को अपने पास बुलाते हैं और उसे अपने टीम में शामिल होने का ऑफ़र देते हैं, लेकिन पर्जिबेल उसके ऑफ़र को ठुकरा देता है क्योंकि पर्जिबेल को उसकी नीयत का पता था कि वो कितना कमीना है। अगर एक बार गेम उसके हाथ लग गई तो वो अपने फ़ायदे के लिए पूरे गेम को ही बदल कर रख देगा, जो हेलिडे कभी नहीं चाहता था। आईओआई कंपनी के सीईओ उससे कहते हैं कि तुम्हारा रियल नेम हमें पता चल चुका है और अगर तुम्हारे घर में ब्लास्ट हो जाए तो तुम्हें क्या फ़र्क पड़ेगा। वो तुरंत गेम से ऑफलाइन होकर अपने घर की तरफ़ भागता है। तब तक उस कंपनी के ड्रोन वहाँ बॉम्ब लगाकर उसके घर को उड़ा देते हैं, जिसमें उसकी आंटी की डेथ हो जाती है। ये देखकर पर्जिबेल वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन तभी एक आदमी उसे भी किडनैप कर लेता है और जब उसकी आंख खुलती है तो उसके सामने एक लड़की बैठी होती है। वो लड़की कोई और नहीं बल्कि उसकी गेम की फ्रेंड आर्टेमिस होती है। वहाँ वो पर्जिबेल को बताती है कि उसके डैड ने आईओआई कंपनी से बहुत ज़्यादा उधार लिया था, जिसे वो टाइम पे चुका नहीं पाए और उसके डैड ने सुसाइड कर लिया। इसीलिए वो इस गेम को जीतना चाहती है ताकि वो कंपनी किसी और के साथ वैसा ना करे जैसा उसके डैड के साथ हुआ था। वहीं बात करते करते आर्टेमिस को एक क्लू मिल जाती है। वो कहती है कि हेलिडे अपने ज़िंदगी में सिर्फ़ एक ही बार डेट पर गया और वो भी कीरा के साथ। हो सकता है वो उससे प्यार करता हो और वो उससे कभी कह नहीं पाया। और कीरा भी उसके साथ डांस करना चाहती थी, लेकिन वो कभी हेलिडे से पूछ ही नहीं पाई और इस बात का पछतावा उसे मरते दम तक था। इसीलिए हमें वहाँ जाना चाहिए जहाँ वो लोग पहले डेट पर movie देखने गए थे और अगले कीज तक पहुँचने का रास्ता हमें उस movie से मिल सकता है। अब पर्जिबेल आर्टेमिस और उसके फ्रेंड एक साथ गेम में इंटर होते हैं और लाइब्रेरी में पहुँच जाते हैं, पर वहाँ पर बहुत सारी मूवीज़ थी। तभी पर्जिबेल को याद आता है कि पहली चाबी लेते समय उसे एक क्लू मिला था, जिस पर लिखा था कि एक कैरेक्टर जिसे अपने क्रिएशन से नफरत थी और इस movie में एक हॉरर movie होती है जिसके क्रिएटर को वो movie कभी पसंद नहीं आई थी। अब वो लोग उस movie के अंदर पहुंचते हैं जहां पर उन्हें बहुत ही हॉरर क्रिएचर मिलते हैं और सब उन पर हमला कर देते हैं और किसी तरह वो लोग बचते हुए एक डांस बार में पहुंचते हैं जहां पर बहुत से ज़ॉम्बी डांस कर रहे थे।
और उन्हीं ज़ॉम्बीज के बीच में कीरा खड़ी होती है। अब आर्टेमिस ज़ॉम्बी से बचते हुए कीरा तक पहुँच जाती है और वो कीरा के साथ डांस करने लगती है। तभी कीरा हेलीडे के करेक्टर में बदल जाती है और उसे दूसरी चाबी दे देता है और इसी तरह से वो लोग दूसरे लेवल को भी पार कर लेते हैं। अब हमें रियल लाइफ में एक सीन दिखाया जाता है जहां आईओआई कंपनी के सीईओ को ये बात पता चलता है कि उन लोगों ने सेकंड लेवल को पार कर लिया है, तो वो पूरी तरह से बौखला सा जाता है। अब वो कमीना इंसान अपने लोगों को पर्सिबेल को मारने भेज देता है, लेकिन आर्टेमिस उसे वहां से भगा देती है और खुद पकड़ी जाती है। जब पर्सिबेल भाग रहा होता है तो वो लोग उसे चारों तरफ से घेर लेते हैं। तभी उसका दोस्त वहां पर आ जाता है और उसे उन सब से बचाकर उसे वैन में बैठा लेता है। वहीं पर्सिबेल वैन में ही अपने गेम सूट पहनकर गेम में आ जाता है। गेम में आने के बाद वो आईओआई कंपनी के सिस्टम को हैक करके आर्टेमिस को आजाद करवा देता है, लेकिन आजाद होने के बाद आर्टेमिस वहां से भागती नहीं है, बल्कि वो उस कंपनी के गेम के सिस्टम से जुड़ जाती है, जहां उसे पता चलता है कि गेम की तीसरी चाबी एक प्लेनेट पे है जिसका नाम प्लेनेट डोम है और सीईओ ने इस प्लेनेट के चारों तरफ एक प्रोटेक्शन स्पेल लगा दिया है ताकि कोई भी इस प्लेनेट पर जाकर तीसरी चाबी को ढूंढ ना सके। लेकिन आर्टेमिस उस प्रोटेक्शन स्पेल को डीएक्टिवेट करने का पासवर्ड ढूंढने लगती है। वहां दूसरी तरफ पर्जिबेल सभी प्लेयर के साथ मिलकर आईओआई कंपनी के प्लेयर से लड़ने को कहता है ताकि OASIS कंपनी को उसके पास जाने से बचा जा सके। पर्जिबेल के बात सुनकर सभी प्लेयर्स आईओआई कंपनी के प्लेयर से लड़ना शुरू कर देते हैं। वो लोग हमला कर प्लेनेट डोम के प्रोटेक्शन को तोड़ने की कोशिश करने लगते हैं और इधर आर्टेमिस को उस प्रोटेक्शन स्पेल को डीएक्टिवेट करने का पासवर्ड भी मिल चुका था और वो उसके मदद से उसे डीएक्टिवेट भी कर देते हैं और वो उन्हीं के डिवाइस से कनेक्ट होकर पर्जिबेल की तरफ से लड़ने लगती है। वहाँ आईओआई और OASIS कंपनी के प्लेयर्स के बीच बहुत तगड़ी वाली फाइट हो रही थी। ये सब देखकर उस कंपनी के सीईओ का स्पेशल कवच जो कि एक मेगा गॉडजिला का था वो उसे पहनकर गेम में आ जाता है और सारे प्लेयर्स को बुरी तरह से मारना शुरू कर देता है। लेकिन तभी आर्टेमिस किसी तरह अपने पार्टनर से मिलकर गॉडजिला के आंख में एक बॉम्ब डाल देती है, जिस कारण उसका कवच पूरी तरह से बर्बाद हो जाता है और कंपनी का सीईओ गेम से डिस्कनेक्ट हो जाता है और उसे पता चल जाता है कि आर्टेमिस उसकी कंपनी से कहीं गेम खेल रही है, इसीलिए वो उसे ढूंढने लगता है। इससे पहले वो उसे पकड़ पाता वो वहाँ से भाग जाती है। नेक्स्ट सीन में हम पर्सिबेल को देखते हैं जो अपने पार्टनर के साथ उस जगह पर पहुंच जाता है जहां पर एक गेम होता है जिसे जीतने के बाद उसे तीसरी चाबी मिल जाती है। लेकिन वहां पर आईओआई कंपनी के प्लेयर्स ऑलरेडी वो गेम खेल रहे थे और वो जीत भी जाता है, लेकिन फिर भी वो मारे जाते हैं क्योंकि वो गलत गेम खेल रहे थे। अब पर्सिबेल उस गेम के पास पहुंचता है, लेकिन इससे पहले पर्सिबेल उस गेम को खेलता वहां पर आईओआई कंपनी के सीईओ अपने एक प्लेयर के साथ आ जाता है और वो पर्सिबेल को फिर से रोकने को कहता है और अपनी कंपनी में शामिल होने का ऑफर देता है, लेकिन पर्सिबेल फिर से उसके ऑफर को ठुकरा देता है, जिस पर आईओआई कंपनी के सीईओ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और वो वहाँ पर एक ऐसा बम ब्लास्ट करता है जिससे उस टीम के सारे कैरेक्टर मारे जाते हैं और पर्सिबेल के टीम का स्कोर भी ज़ीरो हो जाता है। ये देखकर सीईओ बहुत खुश हो जाता है, लेकिन तभी वो देखता है कि गेम में पर्सिबेल अभी भी ज़िंदा है, क्योंकि उसके पास अभी भी एक्स्ट्रा लाइफ होती है, जिसकी वजह से उसे एक और चांस दिया गया था और पूरे गेम में सिर्फ़ पर्सिबेल ही लाइफ था, इसीलिए वो आराम से गेम खेलने लगता है और बहुत जल्द उस गेम को पूरा कर लेता है। उस गेम को कंप्लीट करते ही उसके चारों तरफ़ चेंजेस होना शुरू हो जाते हैं और देखते ही देखते हेलीडे का गेम कैरेक्टर आ जाता है, जो पर्सिबेल को तीसरी चाबी देता है। इससे पहले वो तीसरी चाबी लेता, वो नीचे गिर जाता है, क्योंकि रियल लाइफ में आईओआई कंपनी के लोग उसके वैन पर हमला कर रहे थे, लेकिन फिर भी वो किसी तरह से उस तीसरी चाबी को ले लेता है और तीनों चाबी को उसके सही जगह पर लगाकर और आफ्टर ऑल वो तीनों चाबी को उसके सही जगह पर लगा देता है, जिसके बाद देखते ही देखते वहाँ की दीवार गिरना शुरू हो जाती है और अंदर बहुत से खजाने भरे पड़े थे। अब हेलीडे पेर्सिबेल को एक पेन देता है और उसे एक पेपर पर साइन करने को कहता है और वो उसे बताता है कि इस साइन के बाद पूरी की पूरी OASIS कंपनी तुम्हारी हो जाएगी, लेकिन पर्सिबेल साइन करने से मना कर देता है, क्योंकि उसे हेलीडे की रियल लाइफ की वो घटना याद आ जाती है जब इसी तरह उसने अपने बेस्ट फ्रेंड के शेयर को खरीद लिया था और यही उसके लाइफ की सबसे बड़ी मिस्टेक थी, क्योंकि उसने उसके बाद अपने फ्रेंड को खो दिया था। पर्सिबेल की बात सुनकर हेलीडे खुश हो जाता है और उसे मिस्टर एग को दे देता है। और उधर रियल लाइफ में आईओआई कंपनी के सीईओ अपने गन लेकर पर्सिबेल को मारने आता है। वो ये देखकर पूरी तरह से हैरान हो जाता है कि पर्सिबेल के हाथों में मिस्टर एग है। अब पर्सिबेल दुनिया के सबसे बड़े गेमिंग कंपनी का मालिक बन गया था। अब वहाँ पर पुलिस आ जाती है और आईओआई की कंपनी के सीईओ और उसके साथ के लोगों को अरेस्ट कर लेती है। वहाँ पर्सिबेल के पास हेलीडे का वो पुराना दोस्त आता है जिससे हेलीडे ने उसके शेयर खरीदे थे। वो उसे एक फ़ाइल पर साइन करने के लिए कहता है ताकि वो कंपनी कानूनी तौर पर उसकी हो जाए। अब पर्सिबेल उस कंपनी के शेयर अपने दोस्तों में बांट लेता है ताकि इस कंपनी पर किसी एक आदमी का फैसला ना हो। वो सभी लोग मिलकर OASIS कंपनी में कुछ चेंजेस करते हैं जिससे कोई भी बाहर की कंपनी उस गेम में इंटर ना कर सके और वो लोग एक हफ़्ते में दो दिन तक गेम को बंद करने का डिसीज़न लेते हैं ताकि लोग अपने फैमिली के साथ भी अपना टाइम स्पेंड कर सके। वहीं दूसरी तरफ़ आईओआई कंपनी को हमेशा के लिए अपनी गेमिंग कंपनी को बंद करना पड़ता है और इसी के साथ ये movie यहीं पर खत्म हो जाती है।